नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके फेवरेट यूटूब चैनल थी रिलेटिल ट्यूटर में दोस्तों हमारे चैनल पर आपको किंद्री विद्धियल एड्मिशन 2021 से रिलेटिड कोई भी जनकारी सबसे पहले और बिल्कुल सही से मिलती है तो दोस्तों आज की इस फीडियो में हम जानेंगे कि कौन से प्राइडियो वालों के एड्मिशन के चांसे कितने परसेंट होते ह हैं तो कई सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं वो जाना चाहते हैं कि आकर हम इस कटेगरी में आते हैं इस प्राइडियो के हैं तो फिर हमें कितने परसेंट चांसे होंगे हमारे बच्चे के एड्मिशन के तो इस वीडियो में हम आपको एक बताएंगे यह मेरा पिछले का जो है वो analysis है उसके आधार पर मैंने conclusion निकल रहा है जिसके बेस्पे मैं आपको बताऊंगा इसमें थोड़ा बहुत difference आ सकता है क्योंकि भारत क्या है कि एक विवित्ता वाला देश है यहां सभी priority के बेस्पे कितने chances होते हैं तो सबसे पहले मैं first priority वालों को बताता हूं first priority में आप जानती ही है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो नीचे description box में लिंक है वहां जाकर देख लिए कि first priority क्या होती है किसको मिलती है इसमें कौन से लोग आते हैं फिर भी मैं यहां पर आ प्रियोर्टी वाले आते हैं second priority में जो सेंट्रल गॉर्मेंट की autonomous bodies प्येस इंस्ट्टूट अफ आयर लर्निंग के employee हैं उनके बच्चे आते हैं उनके जो chances होते हैं वो 50% से लेके 70% तक के chances होते हैं इसके बाद जो third priority पे आते हैं थर्ड प्रियोर्टी में आते हैं state government के employee आते हैं दोस्तों state government के employee के जो chances होते हैं admission के 40% से 50% chances होते हैं state government के employee के उसके बाद जो fourth priority मिलती है वो थी state government के PSU's, Institute of Higher Learning या फिर autonomous bodies के employee को इनके जो admission के chances होते हैं वो 30 to 40% chances होते हैं इसके बाद जो सबसे कम priority वाले होते हैं fifth priority जिसमें लगभग इन priorities को छोड़के बाकी सारे लोग इसमें आ जाते हैं तो उनके जो chances होते हैं वो बहुत कम होते हैं उनके 25% से 30% तक के chances होते हैं तो आप देखने की priorities के हिसाब से जो chances होते हैं admission के वो घटते चले जाते हैं दोस्तों तो यह तो बात हो गई जो जिनको priority मिलती है या फिर ज खबराने की जुरूत नहीं है आपके भी बच्चों का admission होगा क्योंकि 25% जो सीटे होती है वो RT कोटा के तहट reserve होती हैं दोस्तों तो 25% सीट जो होती हैं वो पहले ही निकाल दी जाती हैं बाकी जो फिर बचीवी सीट होती हैं उनमें यह category और priority वगरे लगती है जैसे कि मैं इंद्री विद्ध्याले में 100 सीट है तो उसमें 25 सीट पहले ही निकाल दी जाएगी उसके बाद जो 55 सीट है उनमें यह category और priority वगरे चलती है 3% सीट differently अबल के लिए भी reserve होती है दोस्तों तो इस तरीके से आपके भी admission के chances बनते हैं अगर आप अगर आप general category से belong नहीं करते ह हैं तो आप 25% सीट्स आपके लिए ही होती है के अंद्री विद्ध्याले में अब result category होती है जर्नल EWS जर्नल के अंतरगत जो EWS में आते हैं जर्नल में जो आर्थिक वैक से कमजोर लोग होते हैं वो result category में आते हैं OBC non creamy layer SCRST और कुछ disadvantage group भी होते हैं जैसे कि आनात हैं बेग ले सकते हैं तो दोस्तों यह था मैं थोड़ा सा आपको clear करना चाहता था कि क्या chances रहते हैं admission के यह बिल्कुल exact तो नहीं है लेकिन लगबग इसको मानकर हम चल सकते हैं कि इतना percent जो है chance रहता है दोस्तों thank you so much for watching अगर आपको हमारा वीडियो पसंद है हो तो like कर दीजे channel प